नमस्कार बच्चों, आज हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो ये क्वेश्चंस होंगे, ये साइंस के होंगे, जीके के होंगे, हिस्ट्री के होंगे, बहुत सारी चीज़ों के होंगे। और ये कहीं ना कहीं आप अगर कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रहे हैं, चाहे वो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का हो, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का हो, किसी भी स्कूल का हो, किसी भी कॉलेज लेवल का हो, तो उसमें ये क्वेश्चंस आपको बहुत ज़्यादा मिल सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है name the women president of India. इनमें से कौन सी ऐसी है जो वुमेन प्रेसिडेंट रही हैं? ठीक है, तो इसमें आंसर हो जाएगा प्रतिभा पाटिल। ठीक है, सरोजिनी नायडू प्रेसिडेंट नहीं रही हैं भारत की, कमला नेहरू भी प्रेसिडेंट नहीं रही हैं, इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर रही हैं, प्रेसिडेंट नहीं रही हैं। Next question is question number 42, which day of year is celebrated as children's day. तो इंडिया में चिल्ड्रंस डे किस डे को सेलिब्रेट किया जाता है? फोर्टीन्थ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और इस दिन मिस्टर जवाहरलाल नेहरू जी का बर्थडे है, इसलिए ऐसा किया जाता है। Next question is national river of India. तो भारत की जो नेशनल रिवर है वो क्या है? गंगा है। और इस कितनी लंबी है ये? इसकी लेंथ है अप्रॉक्सीमेटली 2525 किलोमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 43, मतलब क्वेश्चन नंबर फोर्थ देख लेते हैं। How many players are there in kho kho team. तो खो खो टीम में कितने प्लेयर हैं ये आपको बताना है। तो खो खो टीम में जो नंबर ऑफ प्लेयर्स होते हैं एक टीम में वो होते हैं 12। Next is who was the who was given the title Gurudev. तो गुरुदेव किसको कहा जाता है? तो गुरुदेव कहा जाता है रविन्द्रनाथ टैगोर को। ठीक है, तो रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर भी कहा जाता है। सुभाष चंद्र बोस को, सही है। महात्मा गांधी को महात्मा का टाइटल मिला हुआ है, मोहनदास करमचंद गांधी इसका इनका नाम है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार का टाइटल मिला हुआ है। सुभाष चंद्र बोस जी को आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में लिख के कि कौन सा टाइटल दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 46, the last court of appeal in India. तो इंडिया में जो लास्ट कोर्ट होता है जिसमें आप अपील कर सकते हैं उसका नाम क्या है? तो दैट इज़ सुप्रीम कोर्ट. तो सुपर जो सबसे सुप्रीम होता है, सबसे हाईएस्ट कोर्ट जो होता है किसी भी कंट्री का, वो लास्ट कोर्ट होता है जिसमें हम लोग अपील कर सकते हैं। तो भारत में वो क्या है? वो है सुप्रीम कोर्ट। और सुप्रीम कोर्ट कहाँ पे है? दिल्ली में है, न्यू दिल्ली में ये लोकेटेड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 में क्या कहा गया है? Wheel on Indian national flag has how many spokes. तो अगर भारत का आप झंडा देखेंगे, भारत का फ्लैग देखेंगे, बहुत प्यारा सा फ्लैग है, उसमें कितने स्पोक्स हैं, कितनी तीलियां हैं जो आपको चक्र दिखाई पड़ता होगा। ठीक है, उसमें टोटल नंबर ऑफ स्पोक्स जो है वो कितनी है? 24 है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हु कंपोज्ड महाभारत। तो महाभारत का कंपोजिशन किसने किया है? तो देखिए बच्चे, यहाँ पर तुलसीदास लगा के चले आएंगे आंसर, क्योंकि तुलसीदास रामचरितमानस के हैं, महाभारत के नहीं हैं। महाभारत किसने कंपोज किया है? फर्स्ट ऑप्शन सही है, that is Ved Vyas.
Next question is question 49, how many planets are there in our solar system. तो हमारे सोलर सिस्टम में टोटल प्लैनेट्स कितने हैं? तो इसमें भी बच्चे गलती करते हैं, 9 लिख के चले आते हैं जो कि गलत है। टोटल प्लैनेट्स कितने हैं? 8 हैं। पहले प्लूटो प्लैनेट हुआ करता था, 2006 के अबाउट प्लूटो को प्लैनेट की कैटेगरी से रिमूव कर दिया गया। Next question is question number 50, which of the following is not a liquid. इनमें से कौन लिक्विड नहीं है? तो वाटर आपको पता होगा लिक्विड स्टेट में होता है, मिल्क भी लिक्विड स्टेट है, ऑयल भी लिक्विड स्टेट है, wood is not a liquid state. Wood क्या होता है? वुड एक सॉलिड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 51, मतलब इलेवेंथ क्वेश्चन है हमारा। Which is the biggest continent. आपको बताना है इनमें से सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन सा है। तो एशिया आपको पता होगा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। अगर सबसे छोटा कॉन्टिनेंट पूछा जाए तो स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट जो है वो कौन सा है? वो है ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, Australia is the smallest continent. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 52 है, where the sun temple in the form of chariot is located. तो रथ के फॉर्म में, ठीक है, देखिए बोला गया है रथ की सूरत में बना सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है। तो ये कोणार्क का सन टेम्पल है। कोणार्क का सन टेम्पल जो है वो कहाँ पे है? उड़ीसा में है। ठीक है, तो उड़ीसा में है। 52 का आंसर हो जाएगा option number Next question is question number 53, Sushil Kumar plays which game. तो सुशील कुमार कौन सा गेम खेलते हैं? तो ये रेसलिंग खेलते हैं, रेसलिंग करते हैं, कुश्ती जिसको कहते हैं हिंदी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 14 है। क्वेश्चन नंबर 14 में कहा गया है which of the following is neighbouring country of India. तो इंडिया की नेबरिंग कंट्री कौन सी है? पाकिस्तान, आपको पता होगा भारत की बहुत पुरानी नेबरिंग कंट्री है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नेबर है। ठीक है, मैक्सिको गलत है, जिम्बाब्वे भी गलत है, इजिप्ट भी गलत है, तीनों ही गलत हैं, सिर्फ पाकिस्तान इसका सही आंसर है। What is the name of capital of Jharkhand. तो झारखंड की कैपिटल क्या है? तो झारखंड की कैपिटल जयपुर नहीं है, जयपुर राजस्थान की है, बिहार की पटना है, गुजरात की गांधीनगर है, झारखंड की क्या है? रांची है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 है, which animal is called ship of the desert. तो डेजर्ट का शिप किसको कहा जाता है? तो डेजर्ट का शिप कहा जाता है कैमल को। तो सेकेंड पार्ट इसका सही हो जाएगा। ठीक है, कैमल को डेजर्ट का शिप इसलिए कहते हैं क्योंकि कैमल बहुत दिनों तक बिना पानी के भी रह सकता है और साथ ही साथ इसके जो पैर होते हैं उसमें ये कह सकते हैं कि वो थोड़े से फ्लफ़ी होते हैं, थोड़ा सा पैडल्ड होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से उनका सरफेस एरिया बढ़ जाता है और आसानी से वो वहाँ पर चल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 57, मतलब अपना क्वेश्चन नंबर 17 देख लेते हैं। अप्रैल फोर्टी फोर्टीन इज सेलिब्रेटेड एज, तो फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल को क्या होता है? फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल को होता है अंबेडकर जयंती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा यहाँ पे कुछ और बातें कर लेते हैं। लेबर डे होता है 1 मई को, जिसको मे डे भी कहते हैं, 1 मई को होता है लेबर डे, ठीक है। टीचर्स डे अगर देखेंगे आप तो ये कब होता है? तो फिफ्थ सितंबर को होता है भारत में, ठीक है। तो इंडिया में सर डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बर्थडे के दिन फिफ्थ सितंबर, सितंबर को टीचर्स डे मनाया जाता है, which is called national teachers day. और अगर इंटरनेशनली देखा जाए टीचर्स डे कब मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को, ठीक है। रिपब्लिक डे कब मनाया जाता है? तो भारत का रिपब्लिक डे अगर देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 58, Lucknow is situated on the bank of which river? बहुत आसान क्वेश्चन है। लखनऊ किस रिवर पे है, मतलब किस रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है, कौन सी रिवर है इस पे जो रहती है, तो वो है गोमती, ठीक है। गोमती रिवर लखनऊ में ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 59 है, how many members are nominated by president for Rajya Sabha? तो राज्यसभा में जो मेंबर्स नॉमिनेट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा वो कितने हैं? 12 मेंबर्स होते हैं। और ये 12 मेंबर्स किससे होते हैं? एल ए डबल एस, ठीक है। एल का मतलब है लिटरेचर, ए का मतलब होता है आर्ट, एस का मतलब होता है साइंस और एस का मतलब होता है सोशल सर्विसेज। तो ये 4 सेक्टर से 12 लोग नॉमिनेट करता है कौन? प्रेसिडेंट, ठीक है। कहाँ पर? राज्यसभा में। और लोकसभा में याद रखिएगा प्रेसिडेंट 2 मेंबर्स को नॉमिनेट करता है और दोनों कैसे होते हैं? एंग्लो इंडियन होते हैं, ठीक है, एंग्लो इंडियन होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 60 है, स्मॉलेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया। तो इंडिया का जो स्मॉलेस्ट स्टेट है वो कौन सा है? तो स्मॉलेस्ट स्टेट आपको पता होगा भारत का कौन है, तो स्मॉलेस्ट स्टेट है गोवा, ठीक है। इसी में मान लीजिए आपसे कहा जाए सबसे बड़ा स्टेट कौन सा है भारत का, तो सबसे बड़ा स्टेट है राजस्थान, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखिएगा कि Rajasthan is the biggest state in terms of area. तो यहाँ पे एरिया के टर्म्स में बात हो रही है। अगर यूनियन टेरिटरी की बात करते और पूछते सबसे बड़ी यूनियन टेरिटरी कौन सी है, तो वो होती अंडमान एंड निकोबार। लेकिन अगर पूछते स्मॉलेस्ट यूनियन टेरिटरी कौन सी है, तो वो होती लक्षद्वीप, ठीक है। तो Lakshadweep is the smallest union territory. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। अब जो अब जो हम लोग क्वेश्चन देखेंगे वो साइंस के होंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। Which type of object do not allow light to pass through them. तो ऐसा ऑब्जेक्ट जो अपने से लाइट को पास नहीं होने देता उसको क्या कहा जाता है? That is called opaque object, ठीक है, ओपेक होता है वो। और जो लाइट <coughs> को पास करने देगा, पास होने देता है, उसको ट्रांसपेरेंट कहते हैं। और जो कुछ अमाउंट ऑफ लाइट को, थोड़ी सी लाइट को पास होने देता है, दैट इज कॉल्ड ट्रांसलूसेंट, ठीक है। Next question is question number 82। 82 देख लीजिए, 82 मतलब 22 है हमारा।
A device that is used to break an electric circuit. तो किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट को ब्रेक करने के लिए, ब्रेक का मतलब ये नहीं है कि तोड़ देना, ब्रेक का मतलब ये होता है करंट के फ्लो को स्टॉप कर देना। तो उसके लिए क्या यूज़ किया जाता है? स्विच यूज़ किया जाता है। और सबने स्विच को भी देखा होगा, सबके घरों में होगा। Next is which gas is in the atmosphere supports burning. तो बर्निंग को कौन सपोर्ट करता है? ऑक्सीजन। बिना ऑक्सीजन के कभी भी बर्निंग नहीं हो सकती है, इस बात को आप याद रखिएगा। हमारे एटमॉस्फेयर में 21% ऑक्सीजन प्रेजेंट है, नाइट्रोजन 78% प्रेजेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 देख लेते हैं। Which material is not attracted towards a magnet. तो मैग्नेट की तरफ कौन सा मटेरियल अट्रैक्ट नहीं होता? आयरन होता है, निकल भी होता है, कोबाल्ट भी होता है, सिर्फ वुड नहीं होता। तो wood is the correct answer of question number 84। Next question is question number 85। By eating soybeans we can fulfil nutritional requirement of. तो देखिए सोयाबीन अगर आप खा रहे हैं, ठीक है, तो आपको आपका कौन सा न्यूट्रिशन, आपको सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशन कौन सा मिलेगा? तो आपको मिलेगा प्रोटीन। सोयाबीन्स में प्रोटीन्स बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। Next is the joint where our neck joins the head. तो हमारा जो नेक है जब हेड को ज्वाइन करता है तो कौन सी जॉइंट होती है? वो होती है पाइवोटल जॉइंट। तो इसका ऑप्शन नंबर 2 सही है। Next is question 87, which element is necessary for healthy teeth. तो देखिए हेल्दी टीथ के लिए कौन सा एलिमेंट नेसेसरी है? तो आयरन नेसेसरी नहीं है, शुगर भी नेसेसरी नहीं है, गोल्ड भी नेसेसरी नहीं है, क्या नेसेसरी है? कैल्शियम। कैल्शियम और फॉस्फोरस, ये दो दो एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जो टीथ को मजबूत बनाते हैं। तो हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो कैल्शियम होगा और फॉस्फोरस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 88 है, disease caused by deficiency of vitamin D. ठीक है, विटामिन डी बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन है। कौन सी डिजीज़ होती है जब इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है हमारी बॉडी में, तो वो जो डिजीज़ होती है दैट इज़ कॉल्ड रिकेट्स। ठीक है, उसको बोलते हैं रिकेट्स। स्कर्वी होती है विटामिन सी से, बेरी बेरी और लॉस ऑफ विजन, इसको नाइट ब्लाइंडनेस भी कहते हैं, विटामिन ए से होती है। ठीक है, विटामिन ए से होती है और बेरी बेरी किससे होती है? विटामिन बी से होती है, बी वन से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 89 देखते हैं। The total number of bones in human body. तो ह्यूमन बॉडी में जो टोटल नंबर ऑफ बोन्स होती है, एक नॉर्मल एडल्ट में बोला जाए तो नंबर ऑफ बोन्स कितनी होती है? 206 होती है। और अगर बिल्कुल न्यू बॉर्न बेबी है तो उसमें याद रखिएगा 300 बोन्स होती है। और जब वो बच्चा बड़ा होता जाता है तो कुछ हड्डियाँ, कुछ बोन्स ऐसी होती हैं जो आपस में जुड़ती चली आती हैं, दो हड्डियाँ मिलके, दो बोन्स मिलके एक हो जाएंगी या तीन बोन्स मिलके एक हो जाएंगी। इस तरीके का कुछ प्रोसेस होता है हमारी बॉडी में।
Which is not the which is not a part of flower. तो फ्लावर का इसमें कौन पार्ट नहीं है? सेपल्स पार्ट होता है, स्टेमन्स भी पार्ट होता है, पिस्टल भी पार्ट होता है, सिर्फ लीफ फ्लावर का पार्ट नहीं है। ठीक है, next is question number 91, essential for living things is. देखिए इनमें से आपको बताना है कौन ऐसा है which is essential for living things. Eating बिल्कुल एसेंशियल है लेकिन उतना एसेंशियल नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट अगर देखेंगे रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो लिविंग थिंग्स में होना कंपलसरी है। रेस्पिरेशन नहीं होगा तो कोई भी इंसान कितनी भी देर के लिए नहीं जिंदा रह सकता। Next question is quantity of usable matter on earth is. देखिए मैटर नहीं है, वाटर होना चाहिए यहाँ पे। Quantity of usable water on earth is, तो ये लिमिटेड है, ठीक है, कुछ ही अमाउंट में प्रेजेंट है, सीमित है ये, ठीक है, अनलिमिटेड नहीं है, एंडेड भी नहीं है, इंक्रीज कहाँ हो रहा है, हालांकि डिक्रीज और हो रहा है, तो लिमिटेड इसका आंसर सही हो जाएगा। Next question is question number 33, which one of the following instrument measures the intensity of earthquake. ठीक है, तो अर्थक्वेक को मेजर करने के लिए हम लोग कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, तो वो हमारे पास होता है सीस्मोग्राफ। ठीक है, लैक्टोमीटर से हम लोग मिल्क की प्योरिटी को चेक करते हैं कि मिल्क कितना प्योर है। ठीक है, इसके बाद बैरोमीटर से एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करते हैं। क्रेस्कोग्राफ से क्या करते हैं ये आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि what we do from crescograph, और फिर जिसका आंसर सबसे सही होगा उसका कमेंट हम लोग पिन भी कर देंगे और वो हमेशा सबसे ऊपर दिखाई पड़ेगा। Next question is question 94, मतलब नाइन्टी फोर्थ क्वेश्चन हमारा फोर्टी थर्टी फोर हो जाएगा। हम लोग 40 क्वेश्चन की सीरीज़ लाए हैं। Which of these is not a constellation, तो कॉन्स्टिलेशन इसमें कौन नहीं है, तो ओरियन कॉन्स्टिलेशन है, उर्सा मेजर भी कॉन्स्टिलेशन है, स्कॉर्पियन भी कॉन्स्टिलेशन है, सिर्फ Saturn is not a constellation. तो इसका आंसर हो जाएगा option number 3, that is Saturn. Saturn क्योंकि क्या है, सैटर्न एक प्लैनेट है जिसको हिंदी में शनि कहते हैं। Distance between Delhi and Mumbai, अब देखिए दिल्ली और मुंबई दो बहुत इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं, इसको अगर इन दोनों के बीच के डिस्टेंस को मेजर करना है तो किस में मेजर करेंगे, तो बेसिक सी बात है किलोमीटर्स में मेजर करेंगे। ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका हो जाएगा kilometre. Next is question number 96, the moon is. अब देखिए मून क्या है आपको बताना है, तो मून सैटेलाइट है, बिल्कुल सही है। ठीक है, तो मून क्या है, moon is a natural satellite, याद रखिएगा मून क्या है, moon is a natural satellite. ठीक है, अर्थ के पास कितने मून है, अर्थ के पास एक मून है। ठीक है, ये बात आप और याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लैनेट नहीं है मून, कॉमेट भी नहीं है, मून एक स्टार भी नहीं है। स्टार हमारा सन है, सन आप याद रखिएगा, सन क्या है, सन एक स्टार है।
Next is coal, oil and natural gas are all. ठीक है, तो कोल हो गया, ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गए, ये सारी चीज़ें क्या हैं, रिन्यूएबल नहीं है। रिन्यूएबल वो होती हैं जिसको हम लोग दोबारा रिन्यू कर सकें। तो कोल एक बार ख़त्म हो गया तो उसको रिन्यू नहीं कर सकते, ऑयल एक बार ख़त्म हो गया तो उसको रिन्यू नहीं कर सकते, लेकिन ये क्या है, ये एक फॉसिल है। ठीक है, तो फॉसिल फ्यूल्स हैं, फूड भी नहीं है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक भी नहीं है, they are fossils. Next question is question number 98, SI unit of speed is. Speed की एसआई यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकेंड होती है। ठीक है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। Next question, question number 39 देख लेते हैं। Which of the following is use to make cement and concrete. तो सीमेंट और कंक्रीट को बनाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, लाइम स्टोन इसका आंसर सही होगा। सैंड स्टोन गलत है, रेड स्टोन गलत है, प्यूमिक गलत है, लाइम स्टोन इसका आंसर सही हो जाएगा। सीमेंट और कंक्रीट को बनाने के लिए लाइम स्टोन यूज़ किया जाता है। ठीक है, next question is question number 100। 100 हमारा क्वेश्चन नंबर 40 है और ये हमारा आज का आखिरी सवाल है। Recycle process is not possible with, किसके साथ हम लोग रिसाइकलिंग नहीं कर सकते? तो पेपर को रिसाइकिल कर सकते हैं, ग्लास को भी कर सकते हैं, प्लास्टिक को भी कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ फ्यूल को हम लोग रिसाइकिल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये एक बार अगर ख़त्म हो गया तो ये रिसाइकिल नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए हमारे पास सिर्फ इतने ही क्वेश्चंस थे। ऐसे ऐसे करके हम लोग और क्वेश्चंस की सीरीज़ अब लाते रहेंगे जिसमें कॉम्पिटिशन्स बेस्ड एग्जाम्स के क्वेश्चंस होंगे और वो आपको आगे चल के बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा, हम लोग को पता ज़रूर चलेगा कि कितने बच्चे ऐसे हैं जो सच में वीडियो को पसंद करते हैं, जो सच में पढ़ने के लिए इस चैनल पे आते हैं। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।